प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel पर। अपने आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कक्षा चार हिंदी का पाठ छः। तो आप सभी अपनी हिंदी की पुस्तक अपने साथ रखें। पाठ छः, माँ कह एक कहानी। इस पाठ में हमें एक कविता दी गई है, चलिए उस कविता को पढ़ें। माँ कह एक कहानी, बेटा समझ लिया क्या तूने मुझको अपनी नानी? कहती है मुझसे यह चेटी, तू मेरी नानी की बेटी। कह माँ कह लेटी ही लेटी, राजा था या रानी, माँ कह एक कहानी। तू है हटी मानधन मेरे, सुन उपवन में बड़े सवेरे। तात भ्रमण करते थे तेरे, जहाँ सुरभि मनमानी, जहाँ सुरभि मनमानी, हाँ माँ यही कहानी। वर्ण वर्ण के फूल खिले थे, झिलमिल कर हिमबिंदु झिले थे। हल्के झोंके हिले मिले थे, लहराता था पानी, लहराता था पानी, हाँ हाँ यही कहानी। गाते थे खग कल कल स्वर से, सहसा एक हंस ऊपर से, गिरा बिद्ध होकर खगशर से, प, हुई पक्षी की हानि, हुई पक्षी की हानि, करुणा भरी कहानी। चौंक उन्होंने उसे उठाया, नया जन्म सा उसने पाया। इतने में आखेटक आया, लक्ष्य सिद्धि का मानी, लक्ष्य सिद्धि का मानी, कोमल कठिन कहानी। मांगा उसने आहत पक्षी, तेरे तात किंतु थे रक्षी। जब उसने जो था खगबक्षी, हट करने की ठानी, हट करने की ठानी, अब बढ़ चली कहानी। हुआ विवाद सदय निर्दय में, उभय आग्रही थे स्वविषय में। गए बात तब, गई बात तब न्यायालय में, सुनी सभी ने जानी, सुनी सभी ने जानी, व्यापक हुई कहानी। राहुल तू निर्णय कर इसका, न्याय पक्ष लेता है किसका। माँ क्या मेरी बानी, मैं सुन रहा कहानी। कोई निरपराध को मारे, तो क्यों अन्न न उसे उबारे। रक्षक पर भक्षक को वारे, न्याय दया का दानी, न्याय दया का दानी, तूने गुड़ी कहानी। शिक्षा, मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। इस पाठ में एक छोटा बच्चा अपनी माता से कहता है कि तुम मुझे एक कहानी सुनाओ। तो उसकी माता जी उसे कहानी सुनाती हैं कि तुम्हारे जो पिता थे वो एक दिन घूम रहे थे बाग में और उन, उन्होंने देखा कि उसी वक्त एक पक्षी को चोट लगी और वो नीचे गिरा और उन्होंने उस पक्षी को हाथों में उठा लिया। तभी शिकारी आया और शिकारी ने बोला कि मुझे ये पक्षी दे दो, पर उन्होंने उसे पक्षी देने से मना कर दिया। तो फिर उन दोनों में बहस शुरू हो गई और बहस होने की वजह से वो दोनों गए न्यायालय में फैसले के लिए। तो यहाँ जो माँ है वो पूछती है बेटे से, जिसका नाम राहुल है, कि तुम इसका क्या फैसला सुनाते? तो राहुल ने कहा कि वो पक्षी निरपराध था, यानी उसका कोई भी अपराध नहीं था, उसने कोई गलती नहीं की थी और बेवजह शिकारी ने उसको मारा। तो अगर कोई उसे बचाता है तो वह बड़ा है, यानी कि उसे उसे पक्षी नहीं मिलना चाहिए और जिसने उसे बचाया है उसको हमें बड़ा समझना चाहिए। इसलिए हमें शिक्षा क्या दी गई कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। ठीक है, आप सभी इस कविता को एक बार स्वयं अवश्य पढ़ें। धन्यवाद।